नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Ravinder Jaiswal आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं पुरुषों में पाई जाने वाली एक समस्या जिसे कि varicocele कहते हैं। ये varicocele क्या होता है, इसके क्या-क्या कारण होते हैं और इसके क्या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और इससे हम कैसे बच सकते हैं और इसकी कुछ Homeopathic मेडिसिन हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जिससे कि आपको बिना सर्जरी के आपका जो varicocele की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाए। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों वेराइकोसील्स की जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ मेल्स में पाई जाती है, फीमेल में नहीं पाई जाती। मेल्स में जो टेस्टिस होते हैं वो एक स्क्रॉटम के अंदर होता है। स्क्रॉटम जिसे हम हिंदी में अंडकोश भी कहते हैं, उस स्क्रॉटम में ये टेस्टिस पाए जाते हैं और ये दो टेस्टिस होते हैं, राइट टेस्टिस और लेफ्ट टेस्टिस, और ये दोनों टांगों के बीच में पाया जाता है और लिंग के बिल्कुल नीचे होता है ये टेस्टिस। टेस्टिस का जो मेन फंक्शन होता है वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन सिक्रीट करता है और स्पर्म प्रोड्यूस करता है। Varicocele की प्रॉब्लम तब डेवलप होती है जब ये टेस्टिस में जो ब्लड सप्लाई होती है, जो वे, वेन्स जो जिसे हम टेस्टिकुलर वेन्स कहते हैं, जो हमारी टेस्टिस को ब्लड सप्लाई करती है, जब वो वेन्स नीली नीली दिखने लग जाए या फूल जाए, उसमें इंगॉर्जमेंट हो जाए, इसमें स्वेलिंग आने लग जाए, तो उसकी वजह से जो वहाँ पर एक गठान सा बनने लग जाता है जिसे हम varicocele कहते हैं। दोस्तों varicocele की प्रॉब्लम जो है वो ऐसा नहीं है कि कोई एक when damage हो गई है उसकी वजह से varicocele हो जाता है। जो टेस्टिस होती है उसमें एक वेन का गुच्छा होता है जिसे हम पैम्पनीफॉर्म वीनस प्लेक्सस कहते हैं। जब इस गुच्छे में ब्लड इकट्ठा होना शुरू हो जाता है तो उसकी वजह से varicocele डेवलप हो जाता है। 15 से 20% हेल्दी मेल्स में ये पाया जाता है और जो मेल इनफर्टिलिटी का जो मेन कारण है वो 70% लोगों में देखा गया है कि varicocele ही है। तो varicocele एक इंपॉर्टेंट रीज़न है मेल इनफर्टिलिटी का। Varicocele की जो प्रॉब्लम है ज़्यादातर लेफ्ट टेस्टिस में देखी गई है। लेफ्ट टेस्टिस है हमारी वो ज़्यादा अफेक्टेड होती है varicocele की वजह से। तो आइए जानते हैं इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। दोस्तों मेडिकल साइंस में जो वेराइकोसील्स की जो प्रॉब्लम है उसका अभी तक कोई कॉज वैसे तो देखा नहीं गया है, बट जो इसका मेन कारण देखा गया है वो ये है कि वीक और डैमेज्ड वॉल की वजह से varicocele की प्रॉब्लम डेवलप हो जाती है। दोस्तों हमारे शरीर में दो तरह की ब्लड सप्लाईज होती है, एक होती है आर्टरी और एक होती है वेन। आर्टरी जो होती है वो हमारे जो हार्ट से प्योर ब्लड को वो पूरे बॉडी तक स्प्रेड करती है और जो वेन्स होती है उसी ब्लड को हार्ट तक ले जाती है। तो वेन्स में एक तरह का वॉल्व होता है, तो हमारी जो ब्लड सप्लाई जब ये ऊपर की तरफ जाती है तो ये वॉल्व क्लोज हो जाता है और फिर दोबारा से वॉल्व खुल जाता है, तो इस तरह से ब्लड जो है वो हार्ट तक ऊपर पहुंचता है। बट Varicose Veins में क्या होता है, ये जो वॉल्व है ये वीक होने लग जाती है और डैमेज होने लग जाती है, अपनी इलास्टिसिटी लूज़ करने लग जाती है, जिसकी वजह से जो ब्लड है वो ऊपर ना जाकर वो बैक फ्लो हो जाता है और नीचे के जो नसें हैं उनमें इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। जब ये वेन्स की प्रॉब्लम हमें पैरों में दिखाई देने लग जाती है तो हम इसको Varicose Veins कहते हैं, और जब ये टेस्टिकुलर की वेन्स में दिखाई देती है तो हम इसको वेराइकोसील्स कहते हैं। Varicose Veins पे मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है दोस्तों, जिसका लिंक मैं इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप चाहे तो वहाँ जाकर भी देख सकते हैं। Varicose Veins की वजह से जो ब्लड है वो वेन्स में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ पर स्वेलिंग देखी जाती है। स्वेलिंग भी इस तरह से दिखाई देती है जैसे कि वहाँ पर कोई कीड़ा हो या कोई वॉर्म्स हो। तो आइए जानते हैं किन लोगों में varicocele की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा देखी जाती है। जो लोग सबसे ज़्यादा खड़े रहने का काम होता है जिन लोगों को, जैसे कि सिक्योरिटी गार्ड है, ट्रैफिक पुलिस वाले हैं, टीचर्स हैं, इन लोगों में वेराइकोसील्स की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा देखी जाती है। क्योंकि इन लोगों में क्या होता है कि जो ब्लड है उसको अगेंस्ट ग्रेविटी काफ़ी लंबे समय तक ऊपर जाना पड़ता है, तो जिसकी वजह से जो वॉल्स है वो वीक होना शुरू हो जाती है और वेराइकोसील्स का प्रोग्रेशन स्टार्ट हो जाता है। सेकंड चीज़ जो दिख गई है वो है इंजरी। अगर आपको कोई ठोकर लग गई है प्राइवेट पार्ट पर तो उसकी वजह से भी आपको वेराइकोसील्स की प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है। इसका जो नेक्स्ट कारण देखा गया है वो यह है कि अगर कोई कंप्रेशन की वजह से भी varicocele डेवलप हो जाता है, जैसे कि अगर आप कोई टाइट अंडरवियर पहनते हैं या कोई टाइट गारमेंट्स पहनते हैं तो भी आपको चांसेस है कि वेराइकोसील्स की प्रॉब्लम डेवलप हो सकती है। तो आइए जानते हैं varicocele की वजह से आपको क्या-क्या साइन और सिम्टम या लक्षण दिखाई देने लग जाते हैं। दोस्तों, varicocele की जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी केसेस में अननोटिस रहती है, इसमें कोई साइन और सिम्टम या लक्षण दिखाई नहीं देता। बट जो इसका मेन टिपिकल जो इसका जो लक्षण है वो है स्वेलिंग। स्वेलिंग जो है वो आपको शाम के वक्त दिखाई देती है। जो भी आप काम करते हैं जिसमें आप खड़े रहते हैं या कुछ भी पर्टिकुलर जो एक सिटिंग पोजीशन में या किसी भी एक पोजीशन में आप बहुत लंबे समय तक कोई काम करते हैं तो उसकी वजह से क्या होता है जो ब्लड है वो इकट्ठा होना शुरू हो जाता है, बट वो शाम तक जो है वो स्वेलिंग होना शुरू हो जाता है। लेकिन जब आप रेस्ट करते हैं तो वो जो है ब्लड वो वापस ऊपर की तरफ चला जाता है, जिसकी वजह से स्वेलिंग डिक्रीज हो जाती है। तो जब आप सुबह सोकर उठते हैं तो आपको कोई स्वेलिंग नज़र नहीं आती। स्वेलिंग के साथ साथ आप कुछ लोगों में पेन भी देखा जाता है। पेन की भी इंटेंसिटी जो है काफ़ी वेरी करती है। कुछ लोगों में पुलिंग सा पेन होता है, शार्प जैसे कोई ऐसा कोई खींच रहा है और एक कोई शार्प शूटिंग सा पेन होता है। ये ज़रूरी नहीं है कि सब लोगों में पेन भी देखा जाए। तो आइए जानते हैं कि varicocele की वजह से आपको क्या-क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। अगर आपको varicocele की प्रॉब्लम है तो आपको low sperm count, low sperm quality और डिक्रीज टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की परेशानी जो है वो देखी जा सकती है। और ये तीनों मिलाकर आपको इम्पोटेंसी या मेल इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, जो टेस्टिस जो होता है वो हमारी बॉडी में ऐसी जगह लोकेटेड होता है जहाँ पर जो बॉडी का टेम्परेचर है वो डेढ़ से दो डिग्री कम होता है स्पर्म प्रोडक्शन के लिए। अगर हमारी बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस है तो स्पर्म काउंट प्रोडक्शन के लिए उसको डेढ़ से दो डिग्री कम चाहिए ताकि वो स्पर्म प्रोड्यूस हो सके। Varicocele की प्रॉब्लम में क्या होता है कि ब्लड जो है इकट्ठा होने लग जाता है तो वहाँ का जो टेम्परेचर है वो बढ़ने लग जाता है, जिसकी वजह से जो है स्पर्म की क्वालिटी घट जाती है, उसका प्रोडक्शन घट जाता है, उसका काउंट घट जाता है और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी अफेक्टेड होने लग जाता है, जिसकी वजह से हमें डिप्रेशन की प्रॉब्लम होने लगती है, इरिटेबिलिटी शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से हमें low sexual desire, loss of libido और इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम देखी जा सकती है। और इन सब परेशानी की वजह से मेल इनफर्टिलिटी या इम्पोटेंसी भी देखी जाती है। तो आइए जानते हैं कि क्या-क्या डायग्नोसिस हो सकते हैं varicocele को पहचानने के लिए। तो सबसे पहले कि अगर आप स्क्रोटम को टॉर्च से देखेंगे तो उसमें जो वॉर्म्स है वो ऐसे जिगजैग वे में दिखाई देगी, जैसे कि उसमें कोई कीड़ा चल रहा है या मोटी-मोटी और फूली-फूली दिखाई देंगी। इसके अलावा आप स्क्रोटम का अल्ट्रासाउंड भी करा सकते हैं जिसमें क्लियर हो जाएगा कि आपको varicocele की प्रॉब्लम है। तो आइए जानते हैं कि varicocele की प्रॉब्लम से बचने के लिए हमें क्या-क्या करने चाहिए। सबसे पहले तो हमें स्मोकिंग, कैफीन और अल्कोहल का इंटेक बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। इसके अलावा हमें अपने वेट पे भी काम करना चाहिए, वेट रिडक्शन पे ध्यान देना चाहिए। तीसरा जो है वो हमें बहुत लंबे समय तक किसी एक ही पोजीशन में नहीं रहना चाहिए, हमें थोड़ा सा ब्रेक ले लेना चाहिए। इसके अलावा जो है हमें बहुत ज़्यादा कंप्रेस्ड अंडरवियर या अंडरगारमेंट्स या फिर बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनने चाहिए।
जिसकी वजह से वेराइकोसील्स का प्रोग्रेशन रोका जा सके। इसके अलावा हमें अपनी डाइट में हेल्दी फूड ऐड कर देने चाहिए जिसमें कि काफ़ी ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स मिलता है। देखिए, जो वेराइकोसील्स की जो वाल्व डैमेज की प्रॉब्लम है वो फ्री रेडिकल्स की वजह से होती है, जिसकी वजह से वाल्व डैमेज होने जाता है। तो हमारे ब्लड में अगर उसके अगेंस्ट फाइटर्स हो, एंटीडोट्स अगर बनने लग जाए, तो ये जो वाल्व डैमेज की समस्या है ये काफ़ी हद तक कम हो सकती है। एंटीऑक्सीडेंट फूड जो है वो सारे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में मिलता है, सारे जूसेस में आपको जो एंटीऑक्सीडेंट्स फूड मिल जाएगा। इसके अलावा जो आप लेमनेड, नींबू पानी है, कोकोनट वाटर है, इन सब में भी एंटीऑक्सीडेंट की क्वालिटी अच्छी होती है। तो आप इन सब चीज़ों को भी अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा देखा गया कि इंटरमिटेंट फास्टिंग जो है वो भी काफ़ी हेल्प करती है varicocele की प्रॉब्लम में। ना कि सिर्फ varicocele की प्रॉब्लम है, इंटरमिटेंट फास्टिंग काफ़ी केसेस में भी बहुत हेल्पफुल होती है। इंटरमिटेंट फास्टिंग में क्या होता है कि आप जो डिनर है वो थोड़ा अर्ली करें और जो ब्रेकफास्ट है वो लेट करें। इससे जो फास्टिंग पीरियड काफ़ी लंबा मिल जाता है और हमारी बॉडी तैयार हो जाती है फाइट करने के लिए। इसके अलावा हम अपने दिनचर्या में योगा, एरोबिक्स और कार्डियो भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि किन किन होम्योपैथी दवाइयों से हम अपने वेराइकोसील्स की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं बिना सर्जरी के। तो दोस्तों, इस टॉपिक पे आने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आल्दो होम्योपैथिक दवाइयाँ हार्मलेस नहीं होती, इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, बट ये इनका साइड इफेक्ट तभी नहीं होता जब आप किसी होम्योपैथिक डॉक्टर की गाइडेंस में ये दवाइयाँ लें। तो आप जो ये जो दवाइयाँ हैं वो आप अपने होम्योपैथी डॉक्टर से कंसल्ट करें, आप हमसे भी कंसल्ट कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना नंबर दे दूंगा। तो इसकी जो सबसे पहली दवाई है वो है हेमेमेलिस वर्जिनिका। हेमेलिस वर्जिनिका हमें क्यू फॉर्म में लेनी है, यानी कि मदर टिंचर फॉर्म में लेनी है। हेमेलिस वर्जिनिका जो है किसी भी ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम में काफ़ी अच्छा काम करती है। ये जो Varicose Veins है उसके वाल्व को ठीक करती है और उसकी ब्लड सप्लाई को प्रॉपर करती है। हेमेलिस क्यू वर्जिनिका हमें वन फोर्थ कप पानी में पंद्रह पंद्रह ड्रॉप्स दिन में तीन बार लेनी है, सुबह, दोपहर और शाम। इसके अलावा जो इसकी अगली मेडिसिन है वो है कलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स। कलकेरिया फ्लोर जो है हमारी जो नोट्स बन जाती है, जो गठान सा होने लग जाता है, उस गठान को डिसॉल्व करने में काफ़ी हेल्प करती है। कलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स जो है आपको चार चार गोली दिन में तीन बार लेनी है, सुबह, दोपहर, शाम। अगर आपको वेराइकोसील्स किसी स्पोर्ट्स इंजरी की वजह से हुआ है तो आपको रस्टॉक्स थर्टी लेनी चाहिए, दो ड्रॉप सुबह, दो ड्रॉप दोपहर, दो ड्रॉप शाम। और अगर वेराइकोसील्स की जो प्रॉब्लम है आपको चोट लगने की वजह से या ठोकर लगने की वजह से हुई है, अगर आपको varicocele की प्रॉब्लम किसी चोट लगने की वजह से या ठोकर लगने की वजह से हुई है तो आपको आर्निका थर्टी भी लेनी चाहिए। आर्निका थर्टी दो बूंद सुबह, दो बूंद दोपहर और दो बूंद शाम को डायरेक्ट टंग पर भी ले सकते हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ कि आपकी varicocele की प्रॉब्लम इन दवाइयों से ठीक हो जाए। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि और लोग भी इस इन्फॉर्मेशन का फ़ायदा उठा सकें। आप लोग स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें और मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।